लोकसभा चुनाव के बीच पूर्व सांसद और हरियाणा के मंत्री रह चुके अवतार सिंह भड़ाना ने कांग्रेस में वापसी कर ली है। हरियाणा कांग्रेस के प्रभारी दीपक बाबरिया ने उन्हें पार्टी में शामिल कराया है। भड़ाना को हरियाणा की फरीदाबाद और गुरुग्राम सीट पर चुनाव प्रचार का जिम्मा दिया गया है। दीपक बाबरिया ने अवतार भड़ाना को कांग्रेस में शामिल करते हुए कहा कि उनके शामिल होने से संगठन को फायदा होगा। उन्होंने फरीदाबाद सीट से कांग्रेस उम्मीदवार महेंद्र प्रताप सिंह और गुरुग्राम से उम्मीदवार raj babbar को भेजे लेटर में कहा है कि भड़ाना फरीदाबाद और गुरुग्राम लोकसभा क्षेत्र में कांग्रेस प्रत्याशियों के पक्ष में चुनाव प्रचार करना चाहते हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि उनका सहयोग करें। इससे पहले अवतार सिंह भड़ाना समाजवादी पार्टी में थे और उन्होंने 2022 में आरएलडी सपा गठबंधन की टिकट पर यूपी की गौतम बुद्धनगर जिले की जेवर विधानसभा सीट पर, पर चुनाव लड़ा था, जिसमें उनकी हार हुई थी। भड़ाना चार बार लोकसभा सांसद चुने जा चुके हैं। वो कांग्रेस की टिकट पर फरीदाबाद सीट से उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा चुनाव में महज चौंतीस साल की उम्र में सांसद बने थे। इसके बाद 2004 और 2009 में भी भड़ाना ने जीत हासिल की थी। 1999 में भड़ाना मेरठ से जीते थे। लोकसभा चुनावों के बीच में कांग्रेस में लौटे भड़ाना 2014 और 2019 के चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर के सामने हार गए थे। अवतार सिंह भड़ाना के साथ ही अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग के पूर्व अध्यक्ष आजाद सिंह पुनिया को भी कांग्रेस में शामिल कराया गया। बाबरिया ने कहा कि, कि पुनिया ने करनाल लोकसभा सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार दिव्यांशु बुद्धिराजा के पक्ष में प्रचार करने की इच्छा जताई है। बता दें कि बीजेपी की ओर से करनाल सीट से हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर चुनाव लड़ रहे हैं।